अस्सलामुअलैकुम। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको पाउच बनाना सिखाऊँगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। पाउच बनाने के लिए मैंने ये वैलेट का फैब्रिक लिया है, कॉटन की लाइनिंग ली है, फॉर्म ली है और ज़िप ली है। इसकी लेंथ मैंने 15 इंच ली है और 13 इंच इसकी विड्थ ली है। इसी साइज़ की मैंने ये लाइनिंग ली है। इसी साइज़ की मैंने ये फॉर्म की शीट ली है। फॉर्म की जगह पे आप पेपर पेस्टिंग भी ला सकते हैं, बुकरम भी लगा सकते हैं, जो आपको इजीली अवेलेबल हो आप वो लगाएँ। सिक्स इंच की मैंने ये गोल पट्टी ले ली है, इसमें मैं पॉकेट बनाऊंगी। मैंने फॉर्म को फोल्ड कर लिया है, अब मैं इस पर मार्किंग करूंगी। डेढ़ इंच पे मैं इसकी वृत्त का निशान लगाऊंगी और डेढ़ इंच पे इसकी लेंथ का निशान लगाऊंगी। इस तरीके से आप लाइन बना के आप इसका बॉक्स बना लें। फॉर्म की एक साइड पे मैंने इस तरीके से मार्किंग कर ली है। अब मैं इसकी इसी तरीके से इसकी दूसरी साइड पे मार्किंग करूंगी। इस तरीके के पाउच बैग को आप इजीली कैरी कर सकते हैं। इसे आप एज ए ज्वेलरी बॉक्स भी कैरी कर सकते हैं। आप मेकअप बॉक्स की तरह भी कैरी कर सकते हैं। इसकी दोनों साइडों की मार्किंग हो चुकी है। अब मैं इसकी कटिंग करूंगी। इस तरीके से इसकी कटिंग हो चुकी है। इस पट्टी से हम पॉकेट बनाएंगे। टू इंच के गैप से हम लाइनिंग पे मार्किंग कर लेंगे। लाइनिंग पर मार्किंग हो चुकी है। अब हम इस पे पॉकेट लगाएंगे। इसे थोड़ा सा नीचे से फोल्ड कर लेंगे। पॉकेट बनाने के लिए हम इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। कपड़े को फोल्ड करके अब हम इस तरीके से इसकी दूसरी पॉकेट बनाएंगे।
अब हम इसके ऊपर की सिलाई लगाएँगे। अच्छे से फिक्स कर लेंगे। अब हम इसकी दूसरी साइड से सिलाई लगाएँगे। आप इसके नीचे की साइड सिलाई लगाएँ, इससे आपकी पॉकेट बन जाएगी। इस तरीके से लाइनिंग में पॉकेट बन चुकी है। मैं इसमें अब ज़िप अटैच करूँगी। वेलवेट के ऊपर ज़िप रखेंगे। फिर हम इसके ऊपर से लाइनिंग लगाएँगे। अगर आप इस तरीके से ज़िप लगाएँगे तो आपकी ज़िप दिखाई नहीं देगी। इस तरीके से आराम आराम से हम इस पूरे पे सिलाई लगाएँगे। इसकी एक साइड की सिलाई लग चुकी है। इस तरीके से आप इसकी दूसरी साइड की सिलाई लगाएँगे। मैंने ये वेलवेट का पाउच बनाया है। आप चाहें तो ब्रोकेट का ही बना सकते हैं या कॉटन के प्रिंटेड फैब्रिक का ही बना सकते हैं। सिलाई लगाते टाइम आप ध्यान रखें, ज़िप दबनी नहीं चाहिए। इसकी दूसरी साइड की भी सिलाई लग चुकी है। अब मैं इस पर टॉप सीम लगाऊँगी। टॉप सीम लगाने से ज़िप फिनिशिंग से लगेगी। इस तरह हमारी एक साइड की सिलाई लग चुकी है। इस तरीके से हम दूसरी साइड भी लगाएँगे। इसकी दोनों साइडों पर सिलाई लग चुकी है। अब हम इसकी साइडों की सिलाई लगाएँगे। पहले हम लाइनिंग में सिलाई लगाएँगे। लाइनिंग पे सिलाई लग चुकी है, अब हम फॉर्म पे सिलाई लगाएँगे। एक साइड की सिलाई लग चुकी है, अब हम दूसरी साइड की सिलाई लगाएँगे। हम फॉर्म पे आराम आराम से सिलाई लगाएँगे। फॉर्म पर सिलाई लगाते टाइम फॉर्म फटनी नहीं चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। इसकी दोनों साइडों की सिलाई लग चुकी है।
अब हम इसके कोने बनाने के लिए इसके नीचे की साइड की सिलाई लगाएँगे। इस तरीके से दोनों साइडों की नीचे की सिलाई लग चुकी है। इस तरीके से कोना बन चुके हैं। इस तरीके से ये पाउच बन के रेडी हो चुका है। इस तरीके से आप पाउच बैग अपने घर में रेडी कर सकते हैं। पाउच बैग बनाने का ये तरीका बहुत इजी है।